So good morning everyone, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो मैं आ चुका हूं एक और भी नई वीडियो के साथ। दोस्तों जैसे कि आपको बता दूं, आज से काफ़ी टाइम पहले मैंने आपको दो तरह की वीडियो दी थे कि आप लोग Youtag एप्लीकेशन से कैसे पैन कार्ड बना सकते हो, फिजिकल वाला जिसके अंदर आपके घर पे पैन कार्ड आता है, और इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि कैसे डॉक्यूमेंट वगैरह को आप लोग सबमिट कर सकते हो। लेकिन यह था एक फिजिकल प्रोसेस। लेकिन अगर आज आप लोग अपना पैन कार्ड इंस्टेंटली बनाना चाहते हो, तुरंत अगर आपको बनाना है, तो मैं आपको बता दूं Youtag के अंदर एक ऑप्शन है Youtag के इंस्टेंट पैन कार्ड का, जहां पर आप लोग इंस्टेंटली पैन कार्ड बना सकते हो। आपके ईमेल के अंदर आपको पैन कार्ड आपका डिलीवर होता है, वहां से आप उस चीज़ को डाउनलोड कर सकते हो और इजीली कहीं भी, भी जाकर अपना जो है उस चीज़ को प्रिंट आउट करा सकते हो। तो कैसे आप लोग इंस्टेंट पैन कार्ड बनाओगे, इसके ऊपर आज पूरा वीडियो है, तो मेरे साथ लास्ट तक बने रहना। एक एक चीज़ को बिल्कुल बारीकी से क्लियर करूंगा। और अगर आप लोग फिजिकल बनाना चाहते हो तो वो वीडियोस को प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देख सकते हो। तो चलो आज की इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। बट उससे पहले वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और Youtag से रिलेटेड हर तरह का कंटेंट इस चैनल पे आपको मिलता है, तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आप लोग Youtag से इंस्टेंट पैन कार्ड बनाना चाहते हो तो सबसे पहले कुछ कुछ चीज़ें आपको चाहिए, जैसे कि आपका एक तो वैलिड नेम, मोबाइल नंबर और आपका एक आधार कार्ड होना चाहिए जो कि किसी ना किसी नंबर के साथ लिंक होना चाहिए। मतलब आपका जो नंबर है मोबाइल नंबर, उसके साथ आपका आधार जो है लिंक होना चाहिए। Then उसी के बाद आप लोग प्रोसीड कर सकते हो। अब सबसे पहले आपको ये सब चीज़ें अगर डॉक्यूमेंट आपके पास है तो आपको Youtag एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो जैसे कि आप लोग मेरा साइड में स्क्रीन देख पा रहे हो, यहाँ पर मैंने Youtag एप्लीकेशन को ओपन किया हुआ है। अब यहाँ पर सबसे पहले कुछ इस तरह का इंटरफेस है, तो नीचे ही नीचे हम लोग स्क्रॉल करते हैं। अब यहाँ पर एक पैन कार्ड का ऑप्शन है और एक है इंस्टेंट पैन कार्ड, तो इस पर हम लोग क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हम इसे क्रोम पे ओपन करना है, आपको भी क्रोम पे ओपन करना है। तो ये मेरा पासवर्ड डाला है यहाँ पर। जैसे मैं क्रोम पे ओपन करूँगा तो आपका कुछ समय लेगा, स्टार्टिंग में थोड़ा सा प्रोसेस होगा, जैसे कि मेरा यहाँ पे लोड हो रहा है और ये धीरे धीरे मेरा पेज यहाँ पे पूरा लोड हो रहा है। तो जैसे आपके सामने ये वेबसाइट ओपन होती है, अब इसके बाद क्या करना है, नीचे की तरफ आप आओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा गेट न्यू ई पेन, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर चार तरह के स्टेप्स पूछेगा। सिंपली चार स्टेप्स होंगे जिसके बाद आप लोग प्रोसीड कर सकते हो। पहले स्टेप के अंदर आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है, आधार कार्ड का जो नंबर होता है बारह डिजिट का, वो आपको डालना है। इसके बाद I confirm that पे आप लोग क्लिक करके जैसे इसे कंटिन्यू करते हो, कंटिन्यू करने के बाद इस आप लोग आते हो स्टेप टू पे। स्टेप टू के अंदर कुछ डॉक्यूमेंट्स है, मतलब कि टर्म एंड कंडीशन, इनको आपको पढ़ लेना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो, जैसे मैंने I have to read करके जैसे जनरेट आधार ओटीपी किया तो यहाँ पे लोड होगा। और याद रखना जो नंबर आधार से कनेक्टेड है उस नंबर पे एक ओटीपी आएगा, तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है। तो जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, जैसे कि आप देख पा रहे हो तो मेरे पास ओटीपी आया, तो ओटीपी हम लोगों ने यहाँ पे पेस्ट करा। पेस्ट होने के बाद जैसे आपका कंटिन्यू करेंगे आप, कंटिन्यू होने के बाद आप लोग देखोगे एक आपके सामने नया पेज ओपन होगा, नया इंटरफेस ओपन होगा, जहां पर जिस भी पर्सन का आप लोग पैन कार्ड बना रहे हो उनकी यहाँ पे डिटेल्स आपको मिलेगी, उनका नाम, number, email ID, date of birth सब कुछ मिलेगा, उनका फोटो तक आपको यहाँ पे मिलता है। तो अगर चाहो तो यहाँ से चेंजेस भी कर सकते हो। तो ये सब कुछ देखने के बाद आप जैसे ही इनको पूरी चीज़ को देखने के बाद I accept that पे क्लिक करते हो, जैसे कि आप देख रहे हो मैंने एरो करके ऑप्शन दिया है, I accept that पे क्लिक करके जैसे ही कंटिन्यू करते हो तो कंटिन्यू होने के बाद आपको मिलता है एक न्यू इंटरफेस, जहाँ पर आपको मिलता है एक पॉपअप। ध्यान से सुना, एक पॉपअप मिलेगा जहां पर आपको अपना ईमेल आईडी को वेरीफाई करना है, अदरवाइज अगर नहीं करोगे तो आगे प्रोसीड नहीं होगा। तो ईमेल आईडी वेरिफिकेशन पर आप लोग जैसे ही कंटिन्यू करते हैं तो आप लोग देखोगे आपका कंटिन्यू होते ही वेरिफिकेशन कंप्लीट और आपका जो ई पैन के लिए रिक्वेस्ट है वो कंपनी तक सेंड हो चुकी है। अब इसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, जैसे आपका हो जाए कंप्लीट इसके बाद आप बंद कर सकते हो एप्लीकेशन को। यहाँ पर आपको लगभग से लगभग बारह घंटे के बाद आप लोग जैसे ही youtag एप्लीकेशन को ओपन करते हो तो सेम वही प्रोसेस है। मैं दोबारा से आपको बारह घंटे बाद मिलता हूँ नए प्रोसेस के साथ।
Many hours later.
तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ बारह घंटे बाद। अब देखो मैंने वहाँ पे रिक्वेस्ट के लिए डाला था, अब यहाँ पर मैं दोबारा एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हो मैंने एप्लीकेशन को ओपन किया हुआ है। इसके बाद नीचे नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे इंस्टेंट Pan Card करते हैं और जैसे मैंने इंस्टेंट Pan Card किया तो यहाँ पे थोड़ा सा लोड होगा पहले की तरह। सो ये हमारा लोड हो चुका है। अब जैसे आप लोगों का लोड हो जाए तो जैसे कि आप लोग इंटरफेस देख पा रहे हो साइड में, यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर गेट न्यू ई पैन के नीचे एक ऑप्शन आपको मिलता है चेक स्टेटस और डाउनलोड पैन, इस वाले ऑप्शन पे आपको कंटिन्यू करना है। जैसे आप लोग कंटिन्यू करते हो तो यहाँ पर आपको अगेन अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ पे एंटर करना है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद आप लोग देखोगे जिस भी डेट को मैंने इसके लिए रिक्वेस्ट डाली थी वो डेट मुझे दिखेगी। अदरवाइज अगर नीचे वाला ऑप्शन आपको पेंडिंग मिलता है, येलो कलर के अंदर पेंडिंग मिलता है, तो थोड़ा वेट करो, और भी टाइम हो सकता है आपका लगे, लेकिन एट the time आपको दोनों ऑप्शन अगर टिक दिख जाए तो आपका जो पेन है वो बन के आ चुका है। अब इसको डाउनलोड कैसे करना है, इसको समझने से पहले एक बात को समझो। यहाँ पर आपको व्यू पेन और डाउनलोड ई पेन, तो आपको सबसे पहले एक नोट यहाँ पे पढ़ना होगा, जैसे कि मैंने आपको नीचे एक करके दिखाया भी है रेड मार्क के अंदर, प्लीज़ नोट। इसके अंदर क्या होगा, अगर आप लोग इस पेन को देखना चाहते हो, इस पैन कार्ड को देखना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको एक पासवर्ड भी मिलता है। उस पासवर्ड को डालने के बाद ही आप आगे प्रोसीड कर सकते हो। मतलब कि जैसे उस फाइल को आप लोग व्यू करना चाहोगे तो वहाँ पर आपको एक फाइल प्रोटेक्शन के नाम से एक ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर आपको एक पासवर्ड डालना है। लेकिन पासवर्ड क्या है, तो इसके अंदर साफ साफ मेंशन है कि जिस भी पर्सन का आप लोग पैन कार्ड बना रहे हो उनका डेट ऑफ बर्थ वही उनका पासवर्ड होगा। तो मेरा जो पासवर्ड है यहाँ पर वो मेरा डेट ऑफ बर्थ ही होगा। तो मैं जैसे ही व्यू पैन पे क्लिक करता हूँ तो फाइल प्रोटेक्शन मिलता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो इस तरह से आप साइड में भी देख रहे हो। फाइल प्रोटेक्शन के अंदर मैं उस पर्सन का यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालूंगा, आप उस पर्सन का डालना जिसका आप लोग बना रहे हो। फाइल प्रोटेक्शन पे डेट ऑफ बर्थ डाला, ओपन जैसे मैं करता हूँ। सो फाइनली आप जैसे कि देख पा रहे हैं हमारा पैन कार्ड बन के आ चुका है। तो इसको हम लोग थ्री डॉट पे क्लिक करके सिंपल तरीके से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने देखा, मैंने बिल्कुल सरल भाषा में आपको एक एक चीज़ को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप डिटेल में बताया कि किस तरह से आप लोग इंस्टेंट पैन कार्ड को ईजिली Youtag एप्लीकेशन के अंदर बना सकते हो। अगर आपको एक प्रोसेस बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आया तो जल्दी से आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अभी इस वीडियो को अब लाइक नहीं किया तो जल्दी लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि एक से बढ़कर एक नया से नया कंटेंट इस चैनल पे आपको Youtag रिगार्डिंग सबसे पहले मिलेगा। और अभी फ्यूचर में बहुत सारे अपडेट्स भी आएंगे, तो उसके लिए जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ, क्योंकि आप कोई भी वीडियो मिस न कर सको। तो आज की इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर ही रखते हैं, अब मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए आप लोग हंसते रहिए और मस्त रहिए।